नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ बहुत अच्छे होंगे। हम लोग भी बहुत अच्छे हैं। स्वागत करती हूँ अपने सारे दोस्तों का आपके अपने ही चैनल me saheli पर। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ एकदम अलग तरीके का और एकदम नया स्वाद वाले ढोकले की रेसिपी, जिसमें आपको बेसन की ज़रूरत नहीं है। आज मैं बना के दिखाऊंगी आपको चने dal se dhokla, जो कि बहुत ही ज़्यादा जालीदार और सॉफ्ट बन के तैयार होता है। इसका बनाने का जो तरीका है बिल्कुल अलग है। आप आज से पहले आपने कभी भी इस तरीके से dhokla नहीं बनाया होगा। तो यहाँ पर आधा कप चने दाल को अच्छे से धुल के रात भर के लिए पानी में डाल के फुला लिया है मैंने। चना दाल बहुत अच्छे से फूल के एकदम से सॉफ्ट हो गया है। और अगले सुबह फिर से चने दाल को अच्छे से धो के साफ़ कर लीजिएगा। इसमें कोई भी खट्टा जैसा स्वाद नहीं रहना चाहिए। तो यहाँ पर फुला फुलाया चना दाल हमारे पास है और जितना हमारा चना दाल है उसका आधा यहाँ पर उड़द के दाल को भी रात में दोनों दाल को अलग-अलग करके फुला ली हूँ। जैसे आप एक कप चना का दाल ले रहे हैं तो आधा कप उड़द का दाल ले लीजिएगा और दोनों को अच्छे से साफ़ करके रात भर के लिए पानी में डाल के छोड़ देना है। dhokla बनाने का एकदम नया तरीका है। वीडियो में पूरे बने रहिए, पूरा वीडियो देखिए, आपको बहुत पसंद आएगा। और एक बार जब आप इस तरीके से dhokla बना के खा लेंगे तो यकीन मानिए बार-बार आप इसी तरीके से dhokla बनाना पसंद करेंगे। अब यहाँ पर ले लेना है एक कोई भी बर्तन, छोटा बड़ा कोई भी आप ले सकते हैं, और इसमें डालेंगे बाकी के सामग्री। तो सबसे पहले इसमें डालेंगे तेल, दो चम्मच इसमें तेल डालना है। अब दाल आप देख पा रहे हैं कि दाल हमारा कितना है, तो इसके अनुसार से ही आपको सारे सामग्री डाल के दिखा रही हूँ। यदि आप dhokla बहुत बड़ा बनाएंगे तो आप जैसे दाल ज़्यादा लेंगे तो सारे सामग्री को भी ज़्यादा करके डालिएगा। अब डालना है यहाँ पर एक छोटा वाला चम्मच से एक टीस्पून इसमें डालना है हमें चीनी भर के, एक टीस्पून आप इसमें चीनी डाल दीजिए तेल के अंदर। और ये डालना है नमक स्वाद के अनुसार, एक टीस्पून नमक भी डाली हूँ और उतना ही चीनी। अब दोनों चीज़ को डालने के बाद यहाँ पर डालना है नींबू। तो आधा नींबू का रस इसमें चला जाएगा, तो इसको कट करके और आधा नींबू का रस हमें इसमें डाल देना है। फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे। चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट कीजिएगा। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा, इससे जब भी मैं वीडियो, जिस भी समय मैं वीडियो डालूंगी तो आप हमारे सारे वीडियोज़ को देख पाएंगे। अब इसको अच्छे से फेंटेंगे, थोड़ा देर फेंटने से एकदम से ये क्रीम के जैसा बन जाएगा।
और जैसा तरीका आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, ये वाले जो dhokla है बहुत ही ज़्यादा जालीदार बनेगा। आप पूरा वीडियो देखिए, आपको खुद ब खुद समझ में आ जाएगा। आप बोल उठेंगे वाकई बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बना है। और आप रेसिपी देखने के बाद ही दाल चावल, दाल और दोनों दाल फूलने के लिए डालेंगे, क्योंकि आप बिना बनाए रह नहीं पाएंगे। अब इसमें डालना है हमें दही। दही आप खट्टा वाला, मीठा वाला जो भी आपके पास है, तो चार चम्मच इसमें दही डाल लेना है। देखिए बस चार चम्मच, इतना से ज़्यादा दही इसमें नहीं डालना है। अब दही डालने के बाद भी इसको बहुत अच्छे से फेंटना है। आप सोच रहे होंगे कि पहले ये दही वाला पानी क्यों बनाया जा रहा है, तो आगे आप वीडियो में बने रहें, आपको खुद ब खुद समझ में आएगा। तो देखिए इसमें सारे चीज़ डल चुका है और देखिए बहुत पतला सा ये हो गया है, तो इसको रख देंगे साइड में। अब ये हमारा पानी जो है dhokla बनाने का वो तैयार हो गया है। फ्रेंड्स, आपको किसी भी तरीके के पापड़ बनाने हैं, मूंग दाल के, चने दाल के या उड़द दाल के, तो आप यूट्यूब पर जाके सर्च करके हमारे वीडियो को देख सकते हैं। यहाँ पर ली हूँ लाल मिर्ची, ये भी हरा वाला ही जो लाल हो जाता है, और दो हरी मिर्ची यानी कि चार मिर्ची। आपको ज़्यादा डालना है तीखा तो आप दो और डाल सकते हैं। और इसको भी छोटे-छोटे टुकड़े में हमें कट कर लेना है और साथ में एक से डेढ़ इंच बड़ा अदरक का टुकड़ा लेना है। अदरक के टुकड़े को भी इसी तरीके से छोटे-छोटे से कट कर देना है। फ्रेंड्स, आपको कोई भी रेसिपी चाहिए तो आप रेसिपी का नाम और हमारे चैनल का नाम लिख के सर्च कर लीजिएगा, आपको वीडियोज़ मिल जाएंगे। अब सारे अदरक और मिर्ची को डालना है मिक्सर जार में और इसका दरदरा सा पीस के तैयार करना है मसाला। पानी नहीं डालेंगे, बिना पानी का ही इसको दरदरा सा थोड़ा सा पीस लेंगे। देखिए बहुत अच्छे से ये पीस चुका है। कुछ मसाले को निकाल लेंगे और कुछ मसाला जो है जार में ही लगा रहेगा, उससे कोई दिक्कत नहीं है। निकालने का कारण ये है कि जब आप dhokla बनाएंगे तो ये मसाला जो है उस पर दिखेगा, दरदरा सा रहेगा तो अच्छा लगता है और स्वाद भी ज़्यादा आता है। तो अभी मसाले को रख लेती हूँ साइड में और वापस से वही जार का इस्तेमाल करना है। अभी करना है, इसमें डालूंगी उड़द वाला दाल को और अभी इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं डालना है। आप देखें कि दाल को कैसे पीसना है। तो इसमें ढक्कन लगा के पहले इसको पीस लेना है अलग से। एक बार चना दाल और उड़द दाल को एक साथ नहीं डालना है, पहले उड़द दाल को थोड़ा पीसेंगे। तो देखिए यहाँ पर उड़द दाल को थोड़ा सा पीसी हूँ, लेकिन ये बहुत ज़्यादा सूखा सूखा सा लग रहा है। अब जो ये चना दाल है इसके साथ ही डाल देंगे। यदि आप ज़्यादा चना दाल ले रहे हैं तो आप बड़े वाले जार में भी पीस सकते हैं और चाहें तो दो बार में थोड़ा थोड़ा सा करके, जैसे अभी मैं पीसूंगी थोड़ा थोड़ा करके दो बार में, तो इस तरीके से भी आप पीस सकते हैं। छोटा वाला जार में बहुत अच्छा पीसता है।
और जो दही वाला पानी बना के अभी आपको दिखाई हूँ, इसमें से दो चम्मच दही वाला पानी हमको इसमें डालना है। इसमें सादा पानी नहीं डाल रही हूँ। तो ये पानी बनाने का यही मतलब है कि उसी पानी से हमारा दाल पिस जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही सुंदर हमारा दाल पिस के तैयार हुआ है और इसका जो पेस्ट है एकदम से चिकना है, हल्का सा दरदरा रहेगा, बहुत ज़्यादा जितना मिक्सी में पीस सकता है उतना अच्छे से पीस लीजिएगा, फिर भी दाल जो है दरदरा रह ही जाता है थोड़ा बहुत। अब इसको निकाल लेना है कोई भी बड़े बर्तन में। और जब दाल हमारा आधा पीस चुका था तो बाकी बचा हुआ भी दाल इसमें डाल के अच्छे से पीस ली हूँ। तो सारा ही दाल एक बार में पीस के तैयार हो गया है। जितना आप चना का दाल लेंगे उसका आधा उड़द का दाल डाल दीजिएगा। अब इसमें डालना है चुटकी भर हींग पाउडर, ज़रूर डालिएगा, इससे dhokla का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। अब दाल को इस तरीके से फेंट के हल्का करना है तो पाँच से सात मिनट तक आप इसको फेंट सकते हैं। आप सारा स्टेप एक बार देख लेंगे तो आपको dhokla बनाने में कभी भी परेशानी नहीं आएगी। एकदम बाज़ार के जैसे जालीदार dhokla, एकदम सॉफ्ट मुलायम dhokla बनके तैयार हो जाता है। तो यहाँ पर देखिए बेसन जो है अच्छे से फेंट चुका है, इसको पाँच मिनट तक अच्छे से फेंट ली हूँ। अब इसमें थोड़ा सा देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर आप हल्दी पाउडर का इस्तेमाल ना करें। यहाँ पर मैं थोड़ा सा फूड कलर डाली हूँ, जो डाली हूँ वो बता रही हूँ। आप हल्दी भी डाल सकते हैं, लेकिन जो नींबू का रस इसमें जाएगा तो हो सकता है कि नींबू का रस और हल्दी जब एक जगह होगा तो कलर थोड़ा लाल हो जाएगा। जब आप dhokla पकाएंगे ना तो उसका कलर थोड़ा लाल सा हो जाता है। और फूड कलर डालते हैं तो बिल्कुल भी dhokla का कलर चेंज नहीं होता है। तो आपको डालना है फूड कलर तो थोड़ा डाल लीजिएगा, नहीं डालना है तो आप बिना कलर का बना लीजिएगा। अब इसमें मसाला जो कूट के रखी थी वो भी डाल दी हूँ और सारा दही वाला पानी इसमें डाल देना है और इसको अच्छे से मिक्स करना है। बाहर से बिल्कुल भी इसमें हमें पानी नहीं डालना पड़ा है। इतना ही पानी में, जैसे कि चार चम्मच दही के साथ जो पानी बनाई थी बिल्कुल उसी में तैयार हो चुका है। आप देख पा रहे हैं दाल जब फूलता है तो उसके अंदर काफ़ी पानी होता है, तो आप ध्यान से ही बनाएंगे दही। और डेढ़ कप हमारा दाल है, डेढ़ कप दाल के लिए आप आधा कप के जितना दही डाल सकते हैं। अब इसको अच्छे से मिक्स कर ली हूँ। अब इसको अच्छा और ज़्यादा टेस्टी बनाने के लिए और बहुत ही अच्छा से सेट होने के लिए इसके अंदर डालेंगे सूजी। देख पा रहे हैं, तो आधा कप यहाँ पर आपको सूजी लेना है। एक कप चने का दाल, आधा कप उड़द का दाल। जितना उड़द का दाल ले रहे हैं उतना ही इसमें हमें सूजी भी डालना है। सूजी आप कम ज़्यादा भी डाल सकते हैं, इससे कोई दिक्कत नहीं होगा। अब सूजी को बहुत अच्छे से इसमें मिक्स करेंगे।
और अभी तक देखिए dhokla का जो घोल है, बैटर है, वो ज़्यादा आपको गाढ़ा गाढ़ा सा नहीं दिख रहा होगा। सूजी को डालने के बाद बहुत अच्छे से फेंट लीजिए। सूजी हमारा अच्छे से फिट जा फिट गया है फ्रेंड्स। आप क्या करेंगे, इस सारे को एक जगह करके और इसमें ढक्कन लगा के छोड़ देना है 20 मिनट तक फूलने के लिए। तो ये काम जब आप करेंगे तो आपका जो dhokla है बहुत ही ज़्यादा जालीदार बनेगा, क्योंकि सूजी को फूलने का थोड़ा टाइम चाहिए होता है। सूजी फूल जाता है, 20 से 15 मिनट भी आप छोड़ सकते हैं, लेकिन छोड़िएगा ज़रूर इसको रेस्ट पर। तब तक सूजी रेस्ट कर रहा है। आप लोग नए हैं, फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए फ्रेंड्स और हमें सपोर्ट कीजिए। यहाँ पर 20 मिनट हो चुका है इसको छोड़े हुए, तो अब यहाँ पर चेक करना है। तो देखिए कितना ये फुला फुला सा आपको लग रहा होगा, दही और नींबू के वजह से बहुत अच्छा से ये फूल जाता है। देखिए जाली जैसा अभी ही आपको दिख रहा होगा। तो फिर से इसको फेंटेंगे एक बार और चेक करेंगे, यदि बहुत ज़्यादा ये गाढ़ा हो जाएगा तो एक से दो चम्मच पानी इसमें अलग से डालना पड़ेगा। सूजी फूलता है तो वो पानी सोखता है, तो इसमें हमें लग रहा है कि दो चम्मच के जितना और पानी का ज़रूरत है। थोड़ा सा पानी डाल देती हूँ दो चम्मच और इसको मिक्स करेंगे। और थोड़ा सा पानी हमें बाद में भी इसमें डालना होगा। देखिए बस थोड़ा सा, दो ही चम्मच तो दो ही चम्मच, बहुत ज़्यादा गीला नहीं कीजिएगा इसको। अब देखिए फ्रेंड, जो भी बर्तन आपको चाहिए dhokla बनाने के लिए उसको पहले आप सेट कर लें। तो इसमें लगा देना है तेल, चारों तरफ से लगा के चिकना कर लेना है, तो dhokla जो है बिल्कुल भी चिपकेगा नहीं। और इसी टाइप का आप कोई बर्तन ले सकते हैं, इससे बड़ा भी ले सकते हैं। यदि ज़्यादा दाल का आप बना रहे हैं तो इससे बड़ा बर्तन लीजिएगा, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा फूलता है। तेल लगा के चिकना कर लिया, अब इसे साइड में रखना है और फिर से अब इसमें डालना है हमें इनो, इनो फ्रूट सॉल्ट। तो इसमें डालेंगे डेढ़ चम्मच के जितना इनो, जिससे ये बहुत अच्छा फूलेगा। आपको दिखाती हूँ, देखिए एक चम्मच और आधा, और जो घर का चम्मच होता है उससे आप एक चम्मच भर के इसमें डाल दीजिएगा तो हो जाएगा। अब इसके ऊपर से थोड़ा सा पानी डाल देना है। और जब पैकेट वाला आप इनो लेंगे तो फ्रेंड्स इतना बेसन के लिए हमें एक छोटा वाला पैकेट पूरा ही डाल देना है। तो आप समझ गए होंगे कि इनो कितना डालना है। इनो डालते ही देखिए कितना फूल के डबल हो गया है और कितना जालीदार आपको दिख रहा होगा। एक ही डायरेक्शन में इसे मिलाना है, चारों तरफ से मिक्स नहीं करना है, एक ही जैसे आप इसको मिक्स करें। और बहुत ही ज़्यादा ये फूला फूला सा घोल हो चुका है। अब ये जो काम है इनो डालने के बाद आपको झटपट से कर लेना है, तुरंत ही बर्तन में इसको सेट कर दीजिए अच्छे से।
और थोड़ा सा टैप टैप करके इसको चारों तरफ अच्छे से फैला लीजिए। तब तक कढ़ाई में पानी डाल दी हूँ। पानी हमारा अच्छा गर्म हो चुका है। अब ढक्कन हटाएंगे और इसके अंदर एक स्टैंड डाल दी हूँ जाली वाला। आप कोई भी छोटा सा प्लेट या जाली वाला थाली भी डाल सकते हैं। उसके ऊपर dhokla के प्लेट को डाल के ढक्कन लगा देना है और इसको 25 मिनट तक अच्छे से स्टीम होने देना है। 25 मिनट के पहले इसको नहीं हटाइएगा तो उन, और आँच जो है गैस के आंच को मीडियम रखिए, लो फ्लेम भी नहीं रखना है, मीडियम फ्लेम रखिए और इसको 25 मिनट तक अच्छे से पकने दीजिए। 25 मिनट हो चुका है और dhokla का कलर आप देख पा रहे हैं कि बहुत ही ज़्यादा सुंदर आया है। तो ये कलर जो आया है ये फूड कलर के वजह से, यदि इसमें हल्दी डाली होती तो कलर हल्का हल्का सा लाल लाल सा दिखता आपको। तो देखिए चाकू एकदम क्लीन निकल रहा है, यानी हमारा dhokla बहुत अच्छे से कुक हो चुका है। अब प्लेट को नीचे उतार लेना और थोड़ा सा ठंडा होने देना है इसको। जैसे ये ठंडा होगा देखिए किनारे किनारे से खुद से किनारी छोड़ने लगता है, बिल्कुल भी ये चिपकता नहीं है। देखिए फ्रेंड्स, है ना, बगल बगल से एकदम से किनारी छोड़ रहा है। अभी इसका एक तड़का तैयार करना होगा, क्योंकि तड़का के बिना dhokla का स्वाद अच्छा नहीं आता है। यहाँ पर दो से तीन चम्मच तेल डाली हूँ। इसमें डालना एक छोटा चम्मच काला वाला राई और डालना है एक चम्मच सफ़ेद वाला तिल। अब इसमें डालना है पाँच से छः हरी मिर्ची और करी पत्ता। करी पत्ता को अच्छे से सुखा के डालिएगा फ्रेंड्स, क्योंकि तेल में जाने से वो बहुत तेज़ उड़ता है उसका छींटा। और हरी मिर्ची को भी इसमें डाल देना है और सारे चीज़ को अच्छे से पकने देना है। अब इसमें डालेंगे नींबू का रस, थोड़ा सा आधा से भी कम, यानी आधा चम्मच नींबू का रस इसमें डालेंगे और साथ में डालेंगे नमक और चीनी। थोड़ा थोड़ा सा नमक चीनी भी डाल दीजिए तो खट्टा मीठा जो है ये बनके तैयार होता है मसाला। और बाद में डालना है इसमें पानी। गैस को बंद करने के बाद पानी डालेंगे तो ये हमारा जो पानी है तैयार हो चुका है, बहुत ही ज़्यादा फ्लेवरफुल। अब इसको डालेंगे ढोकले के ऊपर। देखिए तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर dhokla हमारा ठंडा भी हो चुका है। अब सारे मसाले को इस पे डाल के अच्छे से फैला देना है। और आपको dhokla कटिंग करके दिखाती हूँ। जब मैं कटिंग करके आपको दिखाऊंगी तभी आपको समझ में आएगा कि कितना ज़्यादा फ्लफी बना है। और देख पा रहे हैं कि प्लेट में आधा तक ही बेसन था और ऊपर तक एकदम पूरा भर चुका है। और इसका स्वाद बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है, बेसन वाले dhokla से भी बहुत ज़्यादा, और एकदम आसान तरीके से हर कोई बना सकते हैं। ऐसा dhokla बनाने में डर नहीं रहता है ये फूलेगा या नहीं फूलेगा। कोई भी बनाएंगे तो सारे आदमी से ये dhokla जो है बहुत ही अच्छा बनके तैयार होगा।
तो देखिए फ्रेंड्स, कितना ही जालीदार dhokla बना है। जैसे दबा रही हूँ, देखिए कितना ज़्यादा ये soft है। आपको तोड़ के दिखाती हूँ कि dhokla कितना ही जालीदार है। देखिए आप देख पा रहे हैं, बहुत ही सुंदर, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बना था। तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा फ्रेंड्स। अच्छा लगा होगा वीडियो तो लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा अपने दोस्तों में, फैमिली मेम्बर में। मिलती हूँ अगले वीडियो में फिर से एक नई रेसिपी के साथ। Thank you.